दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ Oppo A74 mobile में आप यहाँ पे फ़ोटो को हाइड कैसे कर सकते हैं और अनहाइड कैसे कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको पूरी सेटिंग बताने वाली हूँ। तो फ़ोटो को हाइड करने के लिए आप नॉर्मली गैलरी में अगर हैं तो गैलरी में जाने के बाद यहाँ पे आपको ऐसे इसे सेलेक्ट करके रखना है फ़ोटो को और इसके बाद यहाँ पे आपको सेट एज प्राइवेट का ऑप्शन देखने को मिलता है, ये आप इस पर क्लिक कर लेंगे। इसके बाद सेटिंग पे क्लिक करेंगे तो इस टाइप का ऑप्शन आ जाएगा, तो यहाँ पे आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको एक पासवर्ड सेट करना है अपनी पसंद का। तो यहाँ पे आप सिक्स डिजिट का भी कर सकते हैं और यहाँ पे सिक्स डिजिट का अगर आपको नहीं करना है तो यूज़ डिफरेंट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको पैटर्न फोर डिजिट का भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो इस टाइप से आप यहाँ पे इसको सेट कर लेंगे। जैसे मैं पैटर्न पे क्लिक कर दूँगी तो यहाँ पे आपका पैटर्न का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और अपनी पसंद का यहाँ पे पैटर्न यहाँ ड्रॉ कर देंगे और दोबारा से ड्रॉ करना है वेरीफाई करने के लिए। अब यहाँ पे रिकवरी इन्फॉर्मेशन के लिए यहाँ पे कुछ इसके स्टेप फॉलो करने हैं। वो इस वजह से होते हैं ताकि अगर कल को आप ऐप लॉक वगैरह भूल जाते हैं अपना तो वहाँ पे आप रिकवर कर सकें। तो यहाँ पे मैं इस पर क्लिक करके इसका क्वेश्चन भी चेंज कर सकती हूँ और कस्टम कस्टम भी कर सकती हूँ इसका क्वेश्चन, मतलब अपने हिसाब से भी बना सकती हूँ। तो मैं यहाँ पे चेंज कर लूँगी और इसका आंसर आपको डाल देना है। और यहाँ पे आपको रिकवरी के लिए ईमेल आईडी भी सेट कर सकते हैं। इस पर क्लिक करके यहाँ टाइप कर देंगे, चेक मार्क पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। और लिंक भी कर सकते हैं अकाउंट। इसके बाद यहाँ पे चेक मार्क पे क्लिक करना है, एग्री एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है, बैक कर देंगे। और अगर यहाँ पे आप फेस फेस लॉक भी यूज़ करना चाहते हैं तो यूज़ पे क्लिक कर देंगे, अदरवाइज़ यहाँ पे कैंसिल कर देंगे। अब यहाँ पे इमेज और वीडियो आपको ऐड यहाँ पे सेव करनी है या फिर ऑडियो, डॉक्यूमेंट और अदर फाइल भी यहाँ पे, जैसे एपी के फाइल वगैरह भी यहाँ पे आप सेव कर सकते हैं हाइड करने के लिए। तो मैं यहाँ पे इमेज एंड वीडियो पे क्लिक करूँगी और यहाँ पे आपको इमेज ऐड करनी है। अब तो प्लस के निशान पे आप क्लिक करेंगे और यहाँ से क्लिक करके इमेज ऐड कर लेंगे और राइट पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आपका प्राइवेट सेफ में सक्सेसफुली ये वाली इमेज आ चुकी है। अब मैं आपको दिखा देती हूँ गैलरी। तो गैलरी में आपको ये देखने को नहीं मिलती है। तो यहाँ पे गैलरी में आपको वापस से लाने के लिए आपको क्या करना है, जाना है गैलरी में। और यहाँ पे कई लोग क्या करते हैं, ऐसे ऐसे स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पे आपका कभी कभार आ जाता है, कभी कभार नहीं आता है। तो ये तरीका गलत है। एक्चुअल में क्या होता है कि आप किसी भी सेक्शन पे हो, चाहे फ़ोटो, एल्बम या एक्सप्लोर, किसी भी सेक्शन पे हो, तो यहाँ पे जो लिखावट है यहाँ इस पर ऐसे करके आपको दबा के रखना है, यानी कि स्क्रीन को टच करके रखना है और ऐसे छोड़ देंगे तो ये आपका ऐसा ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पे जो भी आपने सेट कर रखा है लॉक वगैरह वो आप यहाँ पे लगा देंगे। तो ये रही आपकी हाइड फ़ोटो। तो इसे आप यहाँ से इस तरह से देख सकते हैं। और इसको वापस से गैलरी में लेके आना है तो इसके लिए आप यहाँ पे सेट एज पब्लिक पे क्लिक कर देंगे। और इसके बाद यहाँ पे स्टोरेज लोकेशन पूछ रहा है तो यहाँ पे आप ऐसे क्लिक करके अपना स्टोरेज लोकेशन डाल लेंगे। तो मैं डी सी I am पे क्लिक करूँगी और कैमरा से ली थी मैंने फ़ोटो, तो कैमरा पे क्लिक कर दूँगी और मूव टू हेयर पे क्लिक कर दूँगी।
और बैक करूँगी तो आप देख सकते हैं कि ये आपका कैमरा में वापस आ गया है। तो इस टाइप से आप यहाँ पे इसको ला भी सकते हैं और इसको ऐसे क्लिक करके देख सकते हैं कहीं पे भी, ठीक है। तो इस टाइप से आप यहाँ पे सेटिंग कर लीजिएगा। तो आई होप गाइस ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी टाइप के और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल पर विजिट करते रहिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।